आवाज चालू है क्या? हेलो, हाँ दोस्तों नमस्कार, मैं हूं यादराम और आप देख रहे हैं श्री संकल्प क्लासेज का यूट्यूब चैनल। आप सभी प्यारे दोस्तों का श्री संकल्प क्लासेज के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत है, अभिनंदन है। शाम के छह बज चुके हैं और अब मैं आपके सामने आ चुका हूं लाइव। शाम को छह बजते ही हम हमेशा ही लाइव हो जाते हैं। एक बार मुझे सभी बच्चे आकर के बता दें, सभी मेरे दोस्त आकर के बता दें कि सर हम आपसे जुड़ चुके हैं। आज की जो क्लास है हमारी, आप थंबनेल देख रहे होंगे कि आज की क्लास हमारी किस टाइप की क्लास होने वाली है। आप सभी का हार्दिक स्वागत है इस क्लास में। बहुत बढ़िया सी क्लास है और इस क्लास का जितना आप आनंद लेंगे उतना कम है। बहुत प्यारी क्लास है, इससे संबंधित बहुत सारे प्रश्न परीक्षाओं में भी पूछे जाते हैं और सामान्य जीवन में भी इसके बारे में आपको पता होना चाहिए कि आखिर भूकंप क्या होता है, भूकंप किसे कहा जाता है और भूकंप जब आता है तो कौन-कौन सी सावधानियां और किस प्रकार से हम भूकंप को महसूस करते हैं, सारी बातों पर चर्चा करेंगे। उससे पहले मैं सबसे पहले आपको आज ते-, आज तेईस मार्च है और तेईस मार्च के दिन आप सभी जानते हैं कि तीन नौजवान लड़कों ने अपने देश के लिए हंसते हंसते अपने प्राणों का उत्सर्ग किया था, देश के लिए बलिदान किया था। नाम आप सब जानते ही होंगे, सुखदेव, राजगुरु और भगत सिंह। जिस उम्र में लड़के इश्क फरमा रहे होते हैं उस उम्र में उन तीन नौजवानों ने अपने देश के लिए पूरी अपनी पूरी क्षमता का उपयोग करते हुए और देश के लिए आत्मसमर्पण कर दिया, पूरा अपना जीवन समर्पित कर दिया था। आप सभी जानते होंगे। तो उन शहीदों के नाम आज सबसे पहले मैं आपको कहना चाहता हूं कि एक बार जाग कर अपने अंदर देशभक्ति की भावना को जागृत करने दीजिए, जागृत होने दीजिए, अपने अंदर देशभक्ति की भावना को पैदा होने दीजिए और धीरे धीरे देश के लिए कुछ ना कुछ अच्छा करते रहिए। फटाफट से एक बार लाइव होकर के मुझे बता दो कि कितने दोस्त मुझे देख रहे हैं। फटाफट से एक बार लाइव आकर के बता दो कि कितने प्यारे दोस्त मुझसे जुड़ चुके हैं। सेशन को सब्सक्राइब कर दो, अरे याद रहे क्लास को भेज दो, आगे तक क्लास पहुंच जानी चाहिए।
जितने बच्चे लाइव जुड़ चुके हैं, जितने मेरे दोस्त लाइव जुड़ चुके हैं, मेरे शेर जितने आ चुके हैं, उन सबसे कह रहा हूं कि क्लास को लाइक शेयर तो करना ही है, उसके साथ साथ में आपको कमेंट भी करना है। फटाफट से मुझे बता दो। हाँ जी, मैं आप सभी का नाम ले रहा हूं और एक कोटेशन के साथ, बहुत प्यारे कोटेशन के साथ आज की क्लास की शुरुआत करेंगे। आज की क्लास बहुत प्यारे से कोटेशन के साथ शुरुआत करेंगे। बहुत प्यारी क्लास है, इसमें क्या क्या अच्छे और क्या क्या हमें खोजी प्रश्नों की तरफ चलना है उन पर हम चर्चा करेंगे। फटाफट से मुझे बता दो। तो मैं नाम ले रहा हूं राजेश सेवदा, गुड इवनिंग, बहुत बढ़िया, नमस्कार राजेश। संदीप सैनी गुड इवनिंग आपको। पूनम व्यास हेलो नमस्कार। I am from Nepal, Sandeep Saini Nepal से बात कर रहे हैं, बहुत बढ़िया, शुक्रिया सर आपका। Sunita Bhamu good evening, good evening. हाँ जी, सोनू चौधरी हेलो सर, नमस्कार Sonu Chaudhary. Sandeep Saini good evening sir. Shivlal Saran hello, hello नमस्कार। राजेश कुमार पचार सेवा गुड इवनिंग सर जी, नमस्कार। Kamlesh Kumar good evening. Sardar Gujar good evening bro, आपको भी नमस्कार, बहुत बहुत नमस्कार सरदार भाई। आप फौज में रह करके कमांडो के तौर पर आप काम कर रहे हैं, देश के लिए बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, आपको सैल्यूट करते हैं हम यहां से। चलिए क्लास को शेयर कर दीजिए आप सभी एक बार। और आज का जो हमारा क्लास है, आज का जो हमारा सेशन है, वो बहुत प्यारा सा सेशन है। आप देख ही पा रहे होंगे थंबनेल पर, आप देख पा रहे होंगे कि भूकंप क्या होता है और भूकंप की क्रिया में कौन-कौन सी चीजें ऐसी होती हैं जो भूकंप को अंजाम देती है। भूकंप के लिए क्या इंसान जिम्मेदार है? क्या आप और हम सब की जिम्मेदारी है कि हम भूकंप को कम कर सकते हैं? क्या भूकंप के पहले हम भूकंप का अंदाजा लगा सकते हैं कि कब भूकंप आने वाला है? क्या ये पूर्वानुमान लगाया जा सकता है कि भूकंप की स्थिति क्यों बनती है और कब कब भूकंप आ सकता है? क्या इसका अंदाजा लगाया सकता, लगाया जा सकता है? इन सभी प्रश्नों के जवाब आज हमें, हमें मिलेंगे इस क्लास में। तो एक बार फटाफट से लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कर दो, फटाफट से शेयर कर दो क्लास को, मजा आने वाला है आज की क्लास में। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का। आरजे देसी बॉय, ओ गुरुजी मैं आ गया, बहुत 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 शुक्रिया आपका। एस के जहांगीर नमस्कार गुरुजी, नमस्कार आपको भी। हाँ जी हेलो सर। दशरथ गहलोत जय हिंद सर, आपको भी जय हिंद, सैल्यूट। मालीचंद गुड, एस के जहांगीर नमस्कार गुरुजी, आपको भी नमस्कार। राजेश सेवदा सर मैं तो रोज ही देखूं ध्यान थाने, बहुत बहुत शुक्रिया आपका। हाँ जी आपके भी दर्शन हमें हो जाते हैं, ये बहुत अच्छी बात है। मंजिल ने हौसलों से कहा, जरा ध्यान से सुनना। रतन रेड जो आ चुके हैं, रतन रेड आ चुके हैं और रतन रेड एक बहुत बढ़िया सा कोटेशन लिखते हैं आप सबके लिए, आप सबका हौसला बुलंद करने के लिए लिखते हैं। क्या लिख रहे हैं जरा ध्यान से देखना, मैं भी इस कोटेशन का कायल हूं प्यारे दोस्तों। मंजिल ने हौसलों से कहा मंजिल ने हौसलों से कहा कि तेरे बस की बात नहीं, तेरे बस की बात नहीं। और हौसलों ने भी मंजिल की आंखों में आंखें डाल के कह दिया, चल झूठी तेरी इतनी औकात नहीं। जरा ध्यान से सुनना और अपने अंदर तक जाने देना इन शब्दों को, आपको समझ में आएगा कि किस प्रकार से आपको। जी चलिए, बहुत बढ़िया। आगे हम बात करते हैं आज के जो टॉपिक की। उससे पहले मैं आपको वादा कर रहा हूं कि बहुत प्यारा जो सेशन है, ये आज का सेशन बहुत प्यारा सेशन होने वाला है और एक कोटेशन के साथ में इसकी शुरुआत करेंगे। राजेश गुजर कह रहे हैं गुड इवनिंग, नमस्कार। अंतिमा सैन गुड इवनिंग, आप बड़े बड़े दिनों बाद अंतिमा सैन वापस आए हैं। चलिए, आपकी प्रिपरेशन कैसी चल रही है आप मुझे लिख करके बताएंगे। चलिए तो स्टार्ट कर रहे हैं आज के सेशन को। इस क्लास को आप शेयर जरूर करें ताकि हर बच्चे तक इस बात की जानकारी हो कि भूकंप आखिर होता क्या है और भूकंप में क्या स्थितियां बनती हैं, पृथ्वी पर कौन-कौन सी ऐसी स्थितियां बनती हैं। जी आ जाओ फटाफट से। Mohit Saini good evening sir, बहुत बहुत नमस्कार मोहित जी आपको। चलिए अब स्टार्ट करते हैं हम। मैं आपके कमेंट्स देख रहा हूं प्यारे दोस्तों, मैं आपके कमेंट्स देख रहा हूं, मैं आपके कमेंट्स लगातार ही देखता रहता हूं। आप कमेंट्स करते रहें ताकि मेरा हौसला भी बना रहे। और उन शहीदों के नाम ये कोटेशन, और इसके बाद में आज क्लास, आज की क्लास है उसकी शुरुआत करेंगे विधिवत रूप से, जैसा कि अपन करते ही हैं, रोज करते हैं और क्लास को देखते हैं, समझते हैं। तो सुनिएगा जरा, ध्यान रखें, ये जो भगत सिंह, राजगुरु और सुखदेव थे, इन्होंने बहुत कम उम्र में, बहुत कम उम्र में देश के लिए बड़ा काम कर दिया था। तो ये एक बड़ी बात है कि बहुत ज्यादा उम्र जीने की आवश्यकता नहीं है, बहुत अच्छे काम करने के लिए लंबी उम्र जीने की आवश्यकता नहीं है। तो मेरा कहना यह है कि 100 साल की निरर्थक जीवन जीने से अच्छा है 23 साल का भगत सिंह का जीवन जी जाना। 23 साल में बहुत बड़ा काम कर दिया, पूरी दुनिया को एक नया मैसेज दे गए। मैं कह रहा हूं कि 100 साल का निरर्थक जीवन जीने से बेहतर है कि 43 साल की विवेकानंद की जीवन जीना, विवेकानंद का जीवन जी जाना। स्वामी विवेकानंद पूरी दुनिया में भारत का परचम लहरा करके गए हैं, आप सभी देख रहे हैं। तो चलिए आज का जो कोटेशन है वो और उसके बाद में शुरुआत। चलिए आज का कोटेशन आपके लिए है, आप सभी को समर्पित है ये, और आप सबके दिलों में देश के प्रति कितनी उमंग और जोश है उसको मैं देख पा रहा हूं। तो सुनिएगा, सीने में जुनू, आंखों में देशभक्ति की चमक रखता हूं। ये भगत सिंह के मुंह से सुन रहे हैं आप, जरा ध्यान से सुनना कि सीने में जुनू, आंखों में देशभक्ति की चमक रखता हूं, दुश्मन की सांसें थम जाएं ऐसी आवाज में धमक रखता हूं, दुश्मन की सांसें थम जाएं ऐसी आवाज में धमक रखता हूं, लिख रहा हूं, लिख रहा हूं मैं अंजाम जिसका कल आगाज आएगा, लिख रहा हूं मैं अंजाम जिसका कल आगाज आएगा। मेरे लहू के एक एक कतरे से, मेरे लहू के एक एक कतरे से इस देश में इंकलाब आएगा। प्यारे दोस्तों आ जाओ, अब बात करेंगे हम, जरा ध्यान से सुनना इस चैप्टर को, पूरा चैप्टर आपके काम का है। यहां से प्रश्न कैसे बनेंगे उन सब पर हम चर्चा करेंगे। आप देख रहे होंगे जो चैप्टर है हमारा वो है भूकंप। आओ, और भूकंप से संबंधित क्या-क्या प्रश्न होते हैं और किस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं, जरा ध्यान से देखना। भूकंप, इस शब्द को मैं दो पार्ट में डिवाइड कर लेता हूं। और भू का मतलब तो आप सभी जानते हैं, भूमि, अर्थ, और यहां पर कंप का मतलब होता है कंपन। जब किसी भी कारण से भूमि में कंपन होता है, पूरे धरातलीय स्थिति हिल जाती है, तो उसी स्थिति को कहा जाता है भूकंप। भूकंप में कारण कोई भी हो, लेकिन उस कारण से अगर धरातल हिले, धरातल में कंपन हो, तो उसे भूकंप कहा जाता है। अब यह मत कहना कि सर पास से होकर रेलगाड़ी गुजर रही थी और रेलगाड़ी के गुजर जाने से हमारे यहां पर भूकंप आया, नहीं, वो भूकंप नहीं है, ध्यान रख लीजिएगा। तो भूकंप भूमि में कंपन होने को ही भूकंप कहा जाता है। यह भूमि की आंतरिक संरचना पर आधारित क्रिया है। भूमि की जो धरातल की आंतरिक संरचना है, पृथ्वी की आंतरिक संरचना है, उस पर आधारित प्रक्रिया है। और इस प्रक्रिया में क्या होता है इस बात की मैं चर्चा करूंगा आपके साथ में। हाल फिलहाल इतना समझिए कि भूकंप किसे कहा, किसे कहा जाता है। भूकंप भूमि में उत्पन्न होने वाले कंपन को ही भूकंप कहा जाता है। क्लियर? अब देखिए जरा, मैं ध्यान से देखना, मैं आपको एक चीज बताता हूं कि भूकंप का अध्ययन करना, भूकंप का अध्ययन करना क्या कहलाता है, या यूं कह सकते हैं आप कि विज्ञान की, विज्ञान की जिस शाखा में, विज्ञान की जिस शाखा में, विज्ञान की जिस शाखा में, शाखा में भूकंप का अध्ययन किया जाता है, भूकंप का अध्ययन किया जाता है, अध्ययन किया जाता है प्यारे दोस्तों, अध्ययन किया जाता है, किया जाता है, उसे, उसे सिस्मोलॉजी कहा जाता है। उसे क्या कहा जाता है? सिस्मोलॉजी। याद रखिएगा, उसे सिस्मोलॉजी कहा जाता है। बहुत काम की बात यह है कि भूकंप, भूकंप का अध्ययन किसमें किया जाता है, तो याद रखना सिस्मोलॉजी में भूकंप का अध्ययन किया जाता है। सिस्मोलॉजी में भूकंप का अध्ययन किया जाता है। जैसे जीवों का अध्ययन किसमें किया जाता है? बायोलॉजी में। वैसे ही भूकंप का अध्ययन किसमें किया जाता है? सिस्मोलॉजी में। क्लियर है? अगली बात करते हैं कि भूकंप, भूकंप भूकंप मापने का यंत्र या भूकंप, भूकंप यहां पर डायरेक्ट मैं लिख रहा हूं, देखना, भूकंप मापने का यंत्र, मापने का यंत्र क्या कहलाता है? भूकंप मापने का यंत्र दो नामों से पुकारा जाता है, या तो उसे भूकंप मापी यंत्र कहते हैं, या तो उसे भूकंप मापी यंत्र कहते हैं, मापी यंत्र कहा जाता है, भूकंप मापी यंत्र, और या फिर उसे सिस्मोग्राफ कहा जाता है। दो नामों से जानते हैं, एक तो भूकंप मापी यंत्र और एक सिस्मोग्राफ। क्या प्यारे दोस्त, सिस्मोग्राफ। ध्यान से देखना, ध्यान से देख लेना इस शब्द को, मैं क्या कह रहा हूं। या तो क्या कहा जाएगा, भूकंप मापी यंत्र या सिस्मोग्राफ, सिस्मोग्राफ, सिस्मोग्राफ। क्लियर है? तो भूकंप मापने का यंत्र क्या हुआ? सिस्मोग्राफ। भूकंप मापने का यंत्र, भूकंप मापने का यंत्र सिस्मोग्राफ, सिस्मोग्राफ। याद रखना। दो बातें आपको क्लियर हुई, भूकंप का अध्ययन विज्ञान की सिस्मोलॉजी शाखा में किया जाता है और भूकंप मापने का यंत्र कौन सा होता है? सिस्मोग्राफ होता है, सिस्मोग्राफ होता है। अगली बात पर यदि मैं चलूं और बात करूं कि भूकंप की जो तीव्रता है, भूकंप की तीव्रता, भूकंप की तीव्रता किस तीव्रता का भूकंप है, वो मापने के लिए इस सिस्मोग्राफ में एक स्केल काम में आता है। इस सिस्मोग्राफ में ही एक स्केल लगा होता है और उसे कहा जाता है रिक्टर स्केल। क्या कहा जाता है प्यारे दोस्तों? Richter scale. बहुत काम की बात है, याद रखें। भूकंप की तीव्रता मापने के लिए किस स्केल का प्रयोग होता है बताएं। भूकंप की तीव्रता मापने के लिए किस स्केल का प्रयोग होता है? तो आप कहना भूकंप की तीव्रता मापने के लिए हम रिएक्टर स्केल का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? रिएक्टर स्केल का प्रयोग करते हैं। अगर हम बात करें कि भूकंप के दौरान, किसके दौरान? भूकंप के दौरान, भूकंप के, भूकंप के बाद, भूकंप के बाद हुई, क्या हुई? जनधन की हानि, जनधन की हानि, जनधन की हानि का अनुमान, अनुमान, अनुमान किस स्केल पर लगाया जाता है? अनुमान किससे नापा जाता है या किससे मापा जाता है? मापा जाता है। यह बहुत काम की बात है। किससे मापा जाता है? भूकंप में हुई जनधन की हानि या भूकंप के बाद जो जनधन का नुकसान हुआ है, कितना नुकसान हुआ है, इसका अनुमान लगाने के लिए हम एक स्पेशल स्केल काम में लेते हैं प्यारे दोस्तों, और उसका नाम है मर्केल स्केल। क्या नाम है? Merkel scale.
मर्केल स्केल, मर्केल स्केल याद रखना, उसको क्या कहा जाता है? मर्केल स्केल कहा जाता है। ये किसके नाम पर नाम रखा गया है? इस स्केल का आविष्कारक था या इस स्केल का जिसने आविष्कार किया है उन्हीं के नाम पर रखा गया है मर्केल और मर्केल स्केल। ऐसे ही जो रिएक्टर नाम है वो रिएक्टर भी उसी उन्हीं के नाम पर रखा गया है जिन्होंने इसकी खोज की थी, जिन्होंने इसका आविष्कार किया था। याद रखिएगा, रिएक्टर स्केल से क्या मापा जाता है? भूकंप की तीव्रता मापी जाती है। और मर्केल स्केल से क्या अनुमान लगाया जाता है? भूकंप के दौरान कितनी हानि हुई है, कितना नुकसान हुआ है, इसका अंदाजा लगाने के लिए हमारे सामने हम किसका प्रयोग करते हैं बताइए? मर्केल स्केल का प्रयोग करते हैं। किसका प्रयोग करते हैं? मर्केल स्केल का। तो ये तो मोटी बातें हैं भूकंप से संबंधित, जरा समझ लीजिएगा। ये तीन चार चीजें जो मैंने लिखवाई है यहां पर, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट बातें हैं, ध्यान से सुनना। दो बातें मैं यहां पर कर रहा हूं आपसे। एक तो होता है रिक्टर स्केल, रिक्टर स्केल ध्यान से सुनोगे तो आपको समझ में आएगा डियर दोस्त। रिक्टर स्केल, एक है Mercalli scale, Mercalli scale, Mercalli scale. अब ये तो क्या मापता है? ये तो तीव्रता मापता है, भूकंप की तीव्रता मापता है। ये क्या मापता है? ये भूकंप में हुई जनधन की हानि का अनुमान लगाता है। अब याद रखें कि जो रिएक्टर स्केल होता है उसमें जीरो से दस तक अंक होते हैं। कहां तक अंक होते हैं ये बड़ा प्रश्न है जी। आज तक आपको अभी तक ये पता होगा कि रिएक्टर स्केल से भूकंप की तीव्रता मापी जाती है, लेकिन आज इस बात को और जाने कि रिएक्टर स्केल में जो अंक होते हैं वो जीरो से लेकर के कितने तक होते हैं? दस तक होते हैं। और अगर मैं बात करूं मर्केल स्केल की, तो मर्केल स्केल में जो अंक होते हैं वो कहां से कहां तक होते हैं? एक से बारह तक, एक से बारह तक। याद रख लीजिएगा कि मर्केल स्केल में अंक एक से बारह तक होते हैं और रिक्टर स्केल में अंक जीरो से दस तक होते हैं। क्लियर है भैया? अच्छा, अब बात करते हैं कि जीरो से दस तक का जो रिएक्टर स्केल है इसमें कैसे हम पता लगाते हैं कि कितना नुकसान हुआ है। तो इस रिएक्टर स्केल में एक, एक अंक बढ़ते ही, यानी प्रति अंक, प्रति अंक की बढ़ोतरी पर, प्रति अंक, यानी मान लीजिए दो रिएक्टर का भूकंप आया है तो कितना भूकंप आया होगा, तो प्रति अंक बढ़ने पर, बढ़ने पर, बढ़ने पर दस गुणा माना जाता है। कितना गुणा माना जाता है प्यारे दोस्त? दस गुणा माना जाता है कि एक अंक बढ़ा मतलब उसकी तीव्रता दस गुणा और बढ़ा दो, भूकंप की तीव्रता कितनी बढ़ा दो? दस गुणा बढ़ा दो। तो याद रखिएगा कि कितने अंक होते हैं जीरो से दस, और एक अंक बढ़ने पर दस गुणा उसमें बढ़ोतरी करनी चाहिए हमें।
बात समझ में आ गई? कुछ नई जानकारी आज लेकर के जाएंगे आप यहां से। मैं यकीन दिला रहा हूं कि भूकंप से संबंधित नई जानकारी आज आप हासिल करेंगे। हां जी, जितने भी बच्चे देख रहे हैं, ज्योति शेखावत यस नमस्कार, Suresh Yadav good evening, Rajesh Sevdas sir reactor या रिएक्टर एक ही बात है बेटा, रिएक्टर रिएक्टर एक ही बात है। नागर गोगोरिया मान गए गुरु, आपने तो इतिहास ही नहीं अगले का भूगोल बदल देते हो। वास्तव में यादराम सर भूगोल के जादूगर है। शुक्रिया शुक्रिया नागर जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। सचिन चंदेल नमस्कार नमस्ते। हाँ जी, रतन रेड रिएक्टर स्केल बहुत बढ़िया। हाँ जी, मैं आपसे जवाब मांगूंगा तब मुझे जवाब दीजिएगा। Vandana Sharma very nice. Sachin Chandel sir आज क्लास लेट कैसे हो? लेट बेटा एक दो मिनट लेट हुई होगी, ज्यादा लेट नहीं हुई है सचिन, ठीक है। चलिए क्लास को शेयर कर दे, अपने दोस्तों तक पहुंचा दे क्लास को, और बताएं उनको कि भूकंप हमसे बेहतर आप नहीं पढ़ सकते हैं या हमसे बेहतर आप नहीं पढ़ा सकते हैं। जरा ध्यान से सुनिएगा, भूकंप के बारे में हम बहुत अंदर तक की बातें करेंगे कि भूकंप आखिर रीजन क्या है भूकंप आने का। तो समझ में आ रही है तीन चार बातें जो हमने पढ़ी हैं अब तक। सिस्मोग्राफ क्या है, सिस्मोलॉजी क्या है, रिएक्टर स्केल क्या है, मर्केल स्केल क्या है। रिएक्टर स्केल में अंक अधिकतम कितने होते हैं, एक से जीरो से लेकर के दस तक, और मर्केल स्केल में अंक कितने तक होते हैं, एक से लेकर बारह तक, एक से लेकर बारह तक। शाबाश, चलो आगे बढ़ते हैं। अब देखना, अब हम बात कर रहे हैं कि कितने रिएक्टर तक का भूकंप, कितने रिएक्टर तक का भूकंप, क्योंकि हम भूकंप की तीव्रता है उसको रिएक्टर में मापते हैं, और कितनी रिएक्टर तक का भूकंप है वो विनाशकारी नहीं होता है। कितनी रिएक्टर तक का भूकंप विनाशकारी नहीं होता है, तो आप याद रखें कि छह दशमलव पांच, छह दशमलव पांच रिएक्टर का स्केल या रिएक्टर का भूकंप, रिएक्टर की तीव्रता वाला भूकंप, तीव्रता वाला भूकंप वाला भूकंप, भूकंप विनाशकारी नहीं होता, विनाशकारी नहीं होता, विनाशकारी नहीं होता है। अगर यहां तक की तीव्रता का भूकंप आता है प्यारे दोस्त, तो आप समझें कि बहुत ज्यादा जान माल की हानि नहीं होने वाली है। भूकंप के लिए एक चीज बड़ी जिम्मेदार है, भूकंप आता है तो कौन सी चीज जिम्मेदार है बता दूं, मैं आपको बता दूं कि भूकंप के लिए कौन सी चीज जिम्मेदार है। भूकंप के लिए ज्वालामुखी, ज्वालामुखी बड़ी जिम्मेदार मानी जाती है कि जब भी ज्वालामुखी आती है भूकंप आता है।
जब भी ज्वालामुखी आती है या ज्वालामुखी में लावे का उद्गार होता है, लावा निकलता है ज्वालामुखी से, तो यकीन मानिए भूकंप आएगा। लेकिन, लेकिन हर बार जब भूकंप आता है तो ज्वालामुखी आए ये जरूरी नहीं है। ध्यान से सुनना इस बात को, गौर करना इस बात पर। मैं कह रहा हूं कि हर बार जब ज्वालामुखी आती है तो भूकंप आता है, लेकिन यह जरूरी नहीं कि जब जब भूकंप आता है तब तब ज्वालामुखी आती है। यह बात आप कितना समझे हैं इस बात पर मुझे बताएं, क्या यह बात आपको समझ में आई? हाँ जी, मैं क्या कह रहा हूं जरा ध्यान से सुनो और समझो इस बात को कि जब जब भी ज्वालामुखी निकलती है या ज्वालामुखी में उद्गार होता है तब तब भूकंप आता है, लेकिन यह जरूरी नहीं कि जब जब भूकंप आता है तब तब ज्वालामुखी आती है या ज्वालामुखी उद्गार होता है। तो इसका मतलब समझ में आता है कि भूकंप केवल ज्वालामुखी के आने से नहीं, और कई कारणों से भूकंप आया करते हैं। और, और कई कारण होते हैं जिनकी वजह से भूकंप का जन्म होता है। क्लियर है ये बात? जरा समझ लेना इस बात को। 6.5 रिएक्टर तक का भूकंप आए तो आपको घबराने की कतई आवश्यकता नहीं है। आप घबराएं नहीं, अपने घरों से भागे नहीं। मैं ये आपको हिदायत देता हूं, आपको बता दूं कि जब भी भूकंप आए तो आप खुले में निकल जाएं, छत के नीचे नहीं रहें या फिर किसी मजबूत चीज का सहारा लें, जैसे टेबल है आदि। टेबल के नीचे आप छुप करके भी भूकंप का, भूकंप से बचाव कर सकते हैं। ठीक है, तो जरा ध्यान रखिएगा। वैसे हमारे यहां पर बहुत ज्यादा तीव्रता के भूकंप बहुत कम आपको सुनने को और देखने को मिलते हैं। आज तक आपने नहीं देखा होगा कि हमारे यहां पर भारत में, हिंदुस्तान में भूकंप बहुत ज्यादा आते हैं। तो एक बड़ा प्रश्न निकल करके आता है, इस बात पर आप गौर करें कि हिंदुस्तान का कौन सा पार्ट ऐसा है जहां पर सबसे ज्यादा भूकंप महसूस किए जाते हैं या सबसे ज्यादा भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं। भूकंप तो हर इंसान की जिंदगी में आया हुआ है प्यारे दोस्तों, इस बात को ध्यान से समझ लेने की जरूरत है कि हर इंसान के जीवन में भूकंप आया हुआ है। सर, हर इंसान का जीवन डगमगा रहा है, डोल रहा है। जरा ध्यान से देखना इस बात को। मैं कह रहा हूं कि सबसे इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है आपके लिए, बहुत प्यारा सा प्रश्न है। क्वेश्चन क्या है, जरा ध्यान से सुनना कि भारत के, भारत के किस, किस भौतिक प्रदेश, किस भौतिक प्रदेश, किस भौतिक प्रदेश में, में सर्वाधिक, सर्वाधिक भूकंप, भूकंप के झटके, भूकंप के झटके, लटके झटके नहीं, केवल झटके महसूस किए जाते हैं, झटके महसूस, महसूस किए जाते हैं, महसूस किए जाते हैं। जरा ध्यान से देख करके इस प्रश्न का जवाब देना। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर ये रहे, देखना चार ऑप्शन कौन कौन से हैं। ऑप्शन नंबर ए हिमालयी क्षेत्र या हिमालय वाला भाग। ऑप्शन नंबर बी आपके सामने मरुस्थल, क्या मरुस्थल। Option number C, option number C, option number C पहला हिमालय वाला भाग, ऑप्शन नंबर दो मरुस्थली भाग, ऑप्शन नंबर सी द्वीप, option number D, option number D प्रायद्वीपीय पठारी भाग, प्रायद्वीपीय पठारी भाग, पठार। आप मुझे इन चार ऑप्शन में से एक उत्तर देना है। आप फटाफट से उत्तर देकर के मुझे बताएं कि वो कौन सा क्षेत्र है जहां पर भूकंप सबसे ज्यादा महसूस किए जाते हैं या भूकंप के झटके सबसे ज्यादा महसूस किए जाते हैं। उसका कारण मैं बताऊंगा कि क्यों यहां पर सर्वाधिक भूकंप महसूस किया जाता है। फटाफट से जवाब देकर के बताएं। हाँ संदीप शुक्ला सर, आपका शुक्रिया सर, आप आते हैं शाम को क्लास लेते हैं और क्लास को एंजॉय भी करते होंगे शायद शुक्ला सर। हाँ जी, चलिए सचिन चंदेल ऑप्शन आ रहा है, उत्तर आ रहा है, उत्तर दे दो भैया, मैं आपको उत्तर मांग रहा हूं, आपसे उत्तर मांग रहा हूं, फटाफट से उत्तर दे दो ताकि हम आगे चले। फटाफट से उत्तर दो। सचिन चंदेल कह रहे हैं कि डी उत्तर होगा, घनश्याम गुजर कह रहे हैं डी उत्तर होगा, पूनम व्यास कह रहे हैं हेलो भाई, नमस्कार पूनम जी आपको। फटाफट से जवाब दें, फटाफट से जवाब दें कि इसका सही आंसर, सही जवाब क्या होगा। भारत के कौन से भौतिक प्रदेश में, किस भौतिक प्रदेश में सर्वाधिक भूकंप के झटके महसूस किए जाते हैं? ऑप्शन नंबर ए है आपके सामने हिमालय, ऑप्शन बी है मरुस्थल, ऑप्शन सी है द्वीप और ऑप्शन डी है प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश। कौन सा प्रदेश? प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश। तो इनमें से सही जवाब क्या होगा, इसका आंसर आप दें। मैं आप सबके उत्तर देख रहा हूं यहां पर। रतन रेड ए यानी हिमालयी क्षेत्र, कल्याण सिंह कह रहे हैं सी राइट आंसर मतलब द्वीपीय क्षेत्र, पूनम व्यास उत्तर दे रहे हैं डी, सचिन चंदेल, संदीप सैनी दे रहे हैं ए और घनश्याम डी, सचिन चंदेल डी। और ध्यान से देखो भाई उत्तर इसका क्या होगा, क्योंकि अलग अलग उत्तर तो हो नहीं सकते, अलग अलग उत्तर तो हो नहीं सकते। मैंने सर्वाधिक बोल दिया यहां पर, तो सर्वाधिक कौन से क्षेत्र में ज्यादा भूकंप आते हैं इसके लिए अलग अलग उत्तर नहीं हो सकते, एक ही उत्तर होगा बच्चों, एक ही उत्तर क्या होगा। जो प्रायद्वीप का उत्तर लगा रहा है बेटा समझ लेना कि प्रायद्वीपीय जो पठारी प्रदेश है वहां पर भूकंप ज्यादा नहीं आते हैं, तो ये तो अपन गलत कर देते हैं, इस बात को हम नकार रहे हैं। किसी ने सी उत्तर दिया है तो बेटा थोड़ा सा और दिमाग लगाने की आवश्यकता है कि द्वीपीय क्षेत्रों में भी ज्यादा भूकंप नहीं आते हैं। किसके किससे ज्यादा नहीं आते? हिमालयी क्षेत्र से ज्यादा नहीं आते। हिंदुस्तान का सबसे ज्यादा सेंसिटिव भूकंप की दृष्टि से अगर कोई सा भाग है तो वो भूकंप का कौन सा है? हिमालयी क्षेत्र है। कौन सा है? हिमालयी भाग है। तो जिसका ए ऑप्शन सही था, जिसने ए ऑप्शन को सही माना था, आप सभी बच्चों से निवेदन है कि ए ऑप्शन के साथ चले जाएं, ए ऑप्शन के साथ चले जाएं। हाँ, संदीप शुक्ला सर भी जवाब दे रहे हैं कि सर डी। सर ये मैथमेटिक्स के आ, वो नहीं है, खैर कोई बात नहीं, शुक्रिया सर आपका, लेकिन उत्तर इसका सर होगा ए, ए राइट आंसर, इसका उत्तर होगा ए। हाँ जी <clears throat> चलिए, संदीप शुक्ला सर बड़े शायर हैं और उनकी तरफ से एक बहुत बढ़िया कोटेशन आया है, चलो मैं पढ़ करके सुना देता हूं। संदीप शुक्ला सर आपकी तरफ से बच्चों को समर्पित कि मेरी आंखों में मोहब्बत की चमक आज भी है। सर या क्या बात कर रहे हो, मेरी आंखों में मोहब्बत की चमक आज भी है, हालांकि उसको मेरे प्यार पर शक आज भी है, जिस नाव पर बैठकर हाँ उसने हाथ कभी उस तालाब में मेहंदी की महक आज भी है। Salute you sir, miss you, I miss to you, I हाँ बिल्कुल मैं भी आपको बहुत मिस करता हूं सर, बिल्कुल। हालांकि ये अंग्रेजी मुझे समझ में कम आती है सर, अंग्रेजी आप हिंदी में लिखें क्योंकि अंग्रेजी में अपन बिल्कुल ही पैदल हैं। चलिए खैर, आपने जो भी लिखा है आपकी भावनाओं की मैं कदर करता हूं, आपकी भावनाओं को मैं समझ रहा हूं। बहुत प्यारे प्यारी बात लिखी है आपने। अक्सर दिल टूटे लोग ऐसी चीजें करते हैं, ऐसी बातें लिखते हैं। Vandana Sharma C, Rajesh Sevda A, Subhash Sharma sir बताओ तो सासरो की जा है तारो। अरे ऐसी बातें हम बाद में कर लेंगे यार, है ना, कभी मिलो हवेली पे आ जाना। Sachin Chandel A, Vandana Sharma C, Ratan red, हाँ रतन रेड कह रहे हैं, रतन रेड बेटा आपको इतना नर्वस होने की जरूरत नहीं है। बहुत प्यारी सी बात आप लिख रहे हैं कि उम्मीद जिंदा रखे जनाब, आज हंसने वाले कल तालियां भी बजाएंगे। ये बात बहुत अच्छी है आपके लिए रतन, और आपके हौसलों की मैं सराहना करता हूं। यहां पर आपके हौसले हमेशा ही बुलंद रहे हैं और एक दिन कामयाबी आपके कदम चूमेगी, ये भी मेरा वादा है आपसे। चलिए खैर आगे बढ़ते हैं, भूकंप को पढ़ रहे हैं और भूकंप में यह प्रश्न आपको बहुत अच्छे से समझ लेना चाहिए कि हिमालयी जो क्षेत्र है वहां पर सर्वाधिक भूकंप आते हैं। तो इसका सबसे बड़ा कारण यह है कि जो हिमालय वाला पार्ट है वो बहुत नवीन पार्ट है। बहुत नवीन पार्ट होने के साथ साथ वहां पर जो जो वहां की भूमि है उसके स्ट्रक्चर भी इस प्रकार का है कि भूकंप को सहन कम कर पाती है और इसलिए वहां पर भूकंप ज्यादा आते हैं। जलीय वहां पर दलदली क्षेत्र होने के कारण भी भूकंप को जन्म देने के लिए ये जगह बहुत उपयुक्त मानी जाती है, इसलिए वहां पर भूकंप ज्यादा आते हैं। चलिए हम बात करते हैं भूकंप की। तो चलिए, भूकंप के दौरान क्या होता है जरा ध्यान से समझना इस बात को कि भूकंप आता है तो क्या होता है। यहां पर देखिएगा, पृथ्वी का, मैं आपको अगर भूकंप समझना है प्यारे दोस्तों तो पृथ्वी का स्ट्रक्चर समझना होगा। पृथ्वी का जो संरचनात्मक ढांचा है उसको समझना पड़ेगा आपको थोड़ा सा। पृथ्वी का संरचनात्मक ढांचा क्या कहता है कि पृथ्वी कई छोटी छोटी, कई पतली पतली लेयर से मिलकर बनी है। पृथ्वी कई पतली पतली लेयर से मिलकर के बनी है। ये इस प्रकार से कई लेयर्स पाई जाती हैं पृथ्वी के नीचे। यहां इस प्रकार से कई लेयर आपको देखने को मिलेंगी। अगर आप पृथ्वी की आंतरिक संरचना का अध्ययन करेंगे तो नीचे कई प्रकार की परतें होती हैं। धरातल के नीचे कई प्रकार की परतें होती हैं और इन लेयर्स के बीच में, इन परतों के बीच में कई प्रकार की गैसें भी मौजूद होती हैं। कई प्रकार की गैसें पाई जाती हैं यहां पर, और ये गैसें जब आपस में एक दूसरे के साथ में क्रिया करती हैं, क्या करती है? क्रिया करती है, तो क्रिया करने के बाद इस क्षेत्र को बहुत गर्म कर देती है। जब भी आपको पता है कि जब भी दो अलग-अलग स्वभाव वाली गैसें आपस में टकराती हैं या मिलती हैं तो घर्षण से वहां पर गर्मी पैदा होती है और गर्मी पैदा होने से वहां का जो क्षेत्र है वो तप्त हो जाता है, लावे में बदल जाता है। किसमें बदल जाता है? लावे में बदल जाता है। और लावे में बदल जाने के कारण कई बार ऐसा होता है कि ये प्लेटें आपस में रगड़ करती हैं। क्या करती हैं? रगड़ खाती हैं। और रगड़ खाने के दौरान जो धरातल में, जो धरातल में कंपन महसूस किया जाता है उसे ही हम भूकंप कह देते हैं। उसे ही हम क्या कह देते हैं? भूकंप कह देते हैं। लेकिन याद रहे कि भूकंपीय प्रक्रिया में, भूकंपीय प्रक्रिया में तीन प्रकार की तरंगें प्रवाहित होती हैं। भूकंपीय प्रक्रिया में कितने प्रकार की तरंगें प्रवाहित होती हैं? तीन प्रकार की तरंगें प्रवाहित होती हैं। ये तीन प्रकार की तरंगें कौन-कौन सी हैं ये भी आपको पूछा जाएगा कि तीन प्रकार की तरंगें कौन-कौन सी हैं। तो धरातल के नीचे इस प्रकार की आपको कई प्रकार की लेयर मिलती है और वो लेयर, वो धरातल के नीचे ध्यान रखना, वो लेयर और इन लेयर के नीचे ये मलबा तैयार है। ये तप्त लावा, तप्त मैग्मा बोलते हैं हम, जो ज्वालामुखी के दौरान, ज्वालामुखी के दौरान बाहर लावा निकलता है उसको धरातल के नीचे हम मैग्मा कहते हैं। मैग्मा धरातल के नीचे पिघला हुआ पत्थर ही मैग्मा कहलाता है। पिघली हुई वनस्पति, पत्थर, जितनी भी चीजें होती है एकदम तप्त होती है और तरल होती है। याद रखिएगा यही मैग्मा होता है। और जब जैसे ही ये धरातल के ऊपर दिखाई देता है तो इसे हम लावा कहते हैं।
याद रखिएगा इस बात को। अब यहां से हलचल स्टार्ट होती है और यहां से, यहां से, यहां से भूकंप की क्रिया जन्म लेती है, यहां से भूकंप की क्रिया जन्म लेती है और यहां से स्टार्ट होता है भूकंप का शुरुआत यहां से होती है। जरा देखना, भूकंपीय प्रक्रिया में तीन प्रकार की तरंगें प्रवाहित होती है। कितने प्रकार की? तीन प्रकार की। सबसे पहले पी तरंग, उसके बाद में एस तरंग और उसके बाद में एल तरंग। तीन तरंगों का प्रवाह होता है। याद रखिएगा, भूकंपीय प्रक्रिया में तीन प्रकार की तरंगें प्रवाहित होती है। कौन कौन सी? नाम क्या है? P S L. नाम क्या है? P S L, B S N L नहीं, पी एस एल। याद रखिएगा, ये बहुत काम की बात मैं आपको बता रहा हूं। यहां पर पी, यहां पर एस और यहां पर एल। ठीक है, तीन प्रकार की तरंगें प्रवाहित होती हैं। जिस स्थान पर, जिस स्थान पर भूकंपीय प्रक्रिया धरातल के नीचे जन्म लेती है, जिस स्थान पर भूकंपीय प्रक्रिया धरातल के नीचे जन्म लेती है, उस स्थान को फोकस कहा जाता है। इस स्थान को मान लीजिए भूकंप की प्रक्रिया यहां हो रही है नीचे, धरातल के नीचे, ये तो धरातल है, ये तो क्या है, धरातल है, और धरातल के नीचे यहां पर, यहां पर क्या हो रही है, भूकंपीय प्रक्रिया जन्म ले रही है, तो इसे भूकंप फोकस कहा जाता है। My dear, क्या कहा जाता है? भूकंप फोकस, भूकंप फोकस कहा जाता है। याद रखिएगा, धरातल के नीचे भूकंपीय प्रक्रिया का जहां जन्म होता है उस बिंदु को भूकंप फोकस कहा जाता है। इस बिंदु को भूकंप फोकस कहा जाता है और इसे दूसरी भाषा में उद्गम केंद्र भी कहा जाता है, उद्गम केंद्र भी कहा जाता है। याद रखना, उद्गम केंद्र कह दो चाहे भूकंप फोकस कह दो, ये बात आपको पहुंचनी चाहिए, आप तक पहुंचनी चाहिए। क्लियर है ये बात? चलिए अब हम बात करते हैं कि जैसे ही ये भूकंप फोकस ये इन तरंगों को प्रवाहित करता है तो विभिन्न प्रकार की तरंगें किसी स्थान पर पहुंचती है, किसी एक पर्टिकुलर स्थान पर बहुत ज्यादा पहुंचती है। तो ये वाला जो स्थान है धरातल के ऊपर, धरातल के ऊपर वाला जो स्थान है, यहां से कई प्रकार की तरंगें प्रवाहित हुई और यहां पर धरातल के ऊपर इस स्थान पर मान लीजिए इनकी तीव्रता सबसे ज्यादा है, इस स्थान पर तीव्रता सबसे ज्यादा है, तो इस स्थान को कहा जाता है प्यारे दोस्तों अधिकेंद्र। क्या कहा जाता है? अधिकेंद्र। ये बात बहुत इंपॉर्टेंट है कि अधिकेंद्र क्या है और भूकंप फोकस क्या है। अधिकेंद्र क्या है और भूकंप फोकस क्या है, जरा समझना। हाँ जी, पीएसएल फुल फॉर्म क्या है सर जी? बिल्कुल मैं बता देता हूं, सबकी फुल फॉर्म बता दूंगा। हाँ ना, गोगोरिया जी कह रहे हैं फुल फॉर्म क्या है, जरा सुनना। पी का प्राइमरी वेव्स, प्राइमरी वेव्स प्राथमिक तरंगे। पी का मतलब प्राइमरी वेव्स मतलब प्राथमिक तरंगे। बेटा ध्यान से सुनना, अगर मैं बात करूं एस की तो एस का मतलब सेकेंडरी वेव्स मतलब द्वितीयक तरंगे। कौन सी तरंगे? द्वितीयक तरंगे। और यदि बात करें एल की तो एल का मतलब होता है लव तरंगे। लव कौन सा सर? प्यार वाला, प्यार वाला ही समझ लीजिए आप। लेकिन ये याद रखिएगा कि तीन प्रकार की तरंगे, पी का मतलब प्राइमरी, एस का मतलब सेकेंडरी और एल का मतलब लव तरंगे। लव इनका नाम इसलिए पड़ा क्योंकि इस तरंग की खोज सबसे पहले एडवर्ड लव ने, चार, <clears throat> Charles love ने की थी। याद रखिएगा एडवर्ड लव ने की थी इस तरंग की खोज, इसलिए इस तरंग को लव तरंग भी कहा जाता है। लॉन्गिट्यूडनल तरंग है ये, लॉन्गिट्यूडनल तरंग है। इसमें क्या-क्या होता है इन सब की हम चर्चा करेंगे। एक बार इतनी बात समझ लीजिएगा, एक बार इतनी बात समझ लीजिएगा कि अधिकेंद्र क्या है और भूकंप फोकस क्या है। अधिकेंद्र क्या है और भूकंप फोकस क्या है, इस बात पर आपका ध्यान होना चाहिए। चलिए बात समझने की कोशिश करेंगे आप। भूकंप से संबंधित क्या अब तक की चर्चा आपको समझ में आई है? हाँ, प्रमोद मुहाल नमस्कार, आप सभी को नमस्कार। चंदेल जी, आरजे देसी बॉय मिटा रहे हैं, जीडी सीकर ए उत्तर दे रहे हैं, जीडी सर भी उत्तर दे रहे हैं सीकर से, ठीक है। Vandana Sharma very nice, Sandeep sir ji बहुत बढ़िया। हाँ जी, कल्याण सिंह, कल्याण सिंह जी क्या कह रहे हैं? सिस्मोग्राफ सही है क्या? बिल्कुल सिस्मोग्राफ सही है, इसमें कोई दो राय नहीं है। भूकंप मापने का जो यंत्र होता है वो सिस्मोग्राफ कहलाता है, कोई दो राय नहीं है इस बात में। हाँ जी, Ratan red primary secondary long, long नहीं कहेंगे इसे, लव तरंग कहेंगे। एल का मतलब लॉन्ग नहीं होगा, रेड रतन ये होगा लव तरंग। हाँ, कतई जहर प्रमोद मुहाल कह रहे हैं। हाँ बेटा मेरे रसगुल्ले मुझे पता है कतई जहर है, लेकिन जहर से ज्यादा ध्यान आपको भूकंप पे देना है। जहर पता है बड़ा खतरनाक चीज होती है। हाँ चलिए, आपके कोई भी क्वेश्चन है, किसी भी प्रकार के प्रश्न हैं, आप मुझे लिख करके पूछ सकते हैं, मैं आपकी सेवा में हमेशा हाजिर रहूंगा। चलिए।
तो जरा समझ लीजिएगा। हाँ, मैं गोगोरिया जी को कह रहा हूं कि तीनों की आपको जो फुल फॉर्म है वो आपको समझ में आई होगी। पी का मतलब होता है प्राइमरी तरंग और एस का मतलब होता है secondary, secondary waves, secondary waves, द्वितीयक तरंगे, और एल का मतलब होता है लव तरंगे या लव वेव्स। क्लियर है? आप सभी को इस बात का पता लग गया कि तीन प्रकार की तरंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़कर के बात करते हैं। यहां तक भी आपको समझ में आ गया होगा कि धरातल के नीचे कई प्रकार की जो परतें हैं वो पाई जाती हैं और उन परतों के बीच में कई प्रकार की गैसें पाई जाती हैं। ये गैसें आपस में क्या करती हैं, संचरण करती हैं। ये गैसें आपस में जब टकराती हैं तो वहां वाले क्षेत्र को गर्म कर देती हैं और गर्म होने की स्थिति में कई बार क्या होता है कि तरंगे धरातल तक पहुंच जाती हैं। क्या होता है, धरातल, धरातल तक पहुंच जाती हैं। और कब कौन सी तरंग पहुंचती है इसकी भी हम चर्चा कर लेते हैं, जरा ध्यान देना। सबसे पहले जो धरातल पर भूकंपीय क्रिया में सबसे पहले जिस तरंग का प्रवाह होता है या जो तरंग सबसे पहले पहुंचती है उसका नाम है पी तरंग। कौन सी तरंग? पी तरंग। सबसे पहले पी तरंग पहुंचती है। इसकी तीव्रता सर्वाधिक होती है, तीव्रता सर्वाधिक, सर्वाधिक, याद रखना, इसकी तीव्रता सर्वाधिक। और इसकी दूसरी विशेषता है, सबसे पहले, सबसे पहले, सबसे पहले प्रवाहित, प्रवाहित होने वाली तरंग, प्रवाहित होने वाली तरंग सबसे पहले प्रवाहित होती है। जब भी भूकंप आता है तो सबसे पहले कौन सी तरंग चलती है? पी तरंग चलती है और इसकी तीव्रता सबसे ज्यादा होती है। जितने भी तरंगे प्रवाहित होती हैं, यानी कितनी तरंगे, तीन तरंगे प्रवाहित होती हैं, उनमें से सबसे पहले कौन सी तरंग प्रवाहित होती है? पी तरंग, जिसको आप प्राथमिक तरंग भी कहते हैं। इसका अगर फुल फॉर्म देखें हिंदी में तो इसको कहा जाता है प्राथमिक तरंग, प्राथमिक तरंगे। बात याद रखना, प्राथमिक तरंगे। क्लियर है? अब ये तरंगे प्राथमिक तरंगे हैं, वो पदार्थ की तीनों अवस्थाओं से होकर गुजर सकती है। इसमें इतनी ताकत होती है कि ये पदार्थ की तीनों ही अवस्थाओं को पार कर सकती है। तीनों अवस्थाएं कौन-कौन सी होती है? धरातल के नीचे सभी अवस्थाएं मिलेंगी, ठोस, द्रव्य और गैस। ठोस, द्रव्य और गैस। ठोस, ठोस से होकर भी गुजर सकती है, द्रव से होकर भी गुजर सकती है और गैस से होकर भी गुजर सकती है। कौन सी तरंग मेरे दोस्त? प्राथमिक तरंग। कौन सी तरंग? प्राथमिक तरंग। और याद रखें कि ये प्राथमिक तरंग है, भूकंपीय क्रिया में सबसे तेज गति से प्रवाहित होने वाली है, लेकिन लेकिन जब भूकंप प्राथमिक भूकंपीय क्रिया में प्राथमिक तरंगें प्रवाहित होती है तो इन तरंगों से बहुत ज्यादा नुकसान नहीं होता। कौन सी तरंगों से? <clears throat> प्राथमिक तरंगों से बहुत ज्यादा नुकसान नहीं होता है, क्योंकि ये तरंगे सबसे ज्यादा एक्टिव तरंगे हैं और भूकंपीय क्रिया में सबसे तेज गति से प्रवाहित होती है। तो आप इस बात को ऐसे समझ सकते हैं कि एक बहुत तेज गति से निकली हुई गोली शीशे को बहुत कम नुकसान पहुंचाती है और एक धीरे से लगा हुआ पत्थर पूरे शीशे को तोड़ देता है। वही बात यहां पर समझ सकते हैं कि पी तरंग की स्पीड बहुत ज्यादा होती है और इसमें, इसमें इसकी स्पीड बहुत ज्यादा होती है और ये सबसे पहले, अ, अ, मतलब निकलने वाली, प्रवाहित होने वाली तरंग है। तो इस तरंग के प्रवाहित होने से धरातल पर बहुत हल्के झटके महसूस किए जाते हैं, बहुत ही हल्के झटके महसूस किए जाते हैं, जिससे जान माल की हानि बहुत ज्यादा नहीं होती है। क्लियर है? ये तीनों माध्यमों से होकर गुजर सकती है, ठोस से भी गुजर सकती है, द्रव से भी गुजर सकती है और गैस से भी गुजर सकती है। ये वैसे ही होती है जैसे ध्वनि तरंगे होती है कि आपसे पूछा जा सकता है कि पी तरंग किसके समान होती है, प्रकाश तरंगों के समान या ध्वनि तरंगों के समान। तो याद रखें, ध्वनि तरंगों के समान प्रवाहित होने वाली तरंग कौन सी है? पी तरंग, primary waves, primary waves. Clear है? याद रहेगा आप सभी को? हाँ जी, जवाब दें, क्लास को शेयर करते रहे। कृष्ण जी जर-, जिराना, गुड सर जी, आपको भी नमस्कार कृष्ण जी। चलिए बिल्कुल बताएंगे। चलो आरजे देसी बॉय रिएक्टर, हाँ जी ये बहुत, चलिए हम बात करेंगे। आज की क्लास आपको कैसी लग रही है वो जरूर बता दें मुझे। आप क्लास को शेयर करते रहें, लाइक तो बनता है बंदो, लाइक तो बनता है, लाइक जरूर कर दें क्लास को, जमकर के लाइक कर दें, शेयर कर दें क्लास को। हाँ रतन रेड कह रहा है लो बोलो भूकंप में भी लव घुस गयो। हाँ, हर जगह लव के बिना किसी भी चीज की डेफिनेशन कंप्लीट नहीं होती है मेरे दोस्त। लव के बिना किसी भी चीज की डेफिनेशन, किसी भी चीज की परिभाषा कंप्लीट नहीं होती। ये बात अलग है कि आज के बच्चे लव का अर्थ कुछ और लगाते हैं, ये अलग है कि आज के बच्चे जो है वो लव का अर्थ ही कुछ अलग लगाते हैं, वो बात अलग है। हाँ चलिए खैर ये आपको समझ लेना चाहिए कि जो हर चीज है वहां पर प्यार प्रेम की बातें होनी चाहिए। अगर आपको किसी चीज को समझना है तो अपने दिमाग को बहुत कूल रखना है, बहुत आराम से उस दिमाग को, आप दिमाग में स्पेस ही नहीं होगा तो यार कहां से समझ में आएगी, सीधी सी बात है। अगर दिमाग में बहुत सारी बाहर की चीजें चलती रहेंगी तो कहां से समझ में आएगा, कोई भी क्लास हो, कैसी भी क्लास हो, समझ में नहीं आएगा, है ना। कई बार होता है बच्चे का माइंड सेट हो जाता है, बोले सर क्लास आज की समझ में नहीं आएगी, तो वो तब नहीं आएगी बेटा जब आप समझने का प्रयास नहीं करेंगे, तब नहीं आएगी, सीधी सी बात है। और वो बच्चे जो हमेशा पॉजिटिव रहते हैं, बोले सर आप कुछ भी पढ़ाओ, क्या टॉपिक ले, कुछ भी टॉपिक लो सर, समझ में तो आना ही है, क्योंकि हम हिंदी में बात करते हैं और हिंदी तो हर हिंदुस्तानी समझता ही है भाई, ठीक है। चलिए, तो ये बात आपको समझ लेनी चाहिए कि आपको पहले खाली होकर के एकदम ओपन माइंडेड बैठना चाहिए। पहले आपको क्लास में इस तरीके से बैठना चाहिए कि आज मुझे कुछ नया सीखना है, आज कुछ अच्छा करना है। तो हर दिन इस तरीके से यदि आप सीखने का प्रयास करेंगे तो अधिगम बहुत प्यार से होगा, आपको सीखना बहुत प्यार से आएगा, ये बात समझ लीजिएगा आप। तो याद रखिएगा इस बात को। बहुत सारे बच्चे होते हैं जो क्लास को उस टाइम ज्वाइन नहीं करते, ऑफलाइन क्लासेस के लिए मरते हैं। ऑफलाइन क्लासेस, सर आज हमारी क्लास नहीं हुई, सर आज आप हमसे मिले नहीं, सर आज की क्लास में पहुंचे नहीं, आपका पीरियड नहीं आया। तो ऑनलाइन में आकर के देख लो भाई, ऑनलाइन में भी तो मजा आता है ना, ऑनलाइन में भी मैं ही आपको पढ़ा रहा होता हूं। जरा ध्यान से देखते रहे क्लास को, आपको समझ में भी आएगा और मजा भी आएगा, दोनों चीजों की गारंटी है। बशर्ते आप मेरी बात को अपने कानों तक जाने दें, पहुंचने दें बातों को। चलिए खैर, हाँ, जितने बच्चे लाइव हैं, जितने बच्चे लाइव हैं शेयर कर दें, आपका कर्तव्य ही नहीं परम धर्म है। हाँ बेटा, परम धर्म है आपका। चलिए, कल्याण सिंह सर मेरे क्वेश्चन का जवाब नहीं दिया आपने, क्या क्वेश्चन है कल्याण सिंह? दोबारा करो बेटा, क्वेश्चन दोबारा करो, क्या क्वेश्चन है? चलिए तो आगे बात करते हैं हम। देखिए यहां पर अगर मैं बात करूं एस तरंग की, पी तरंग आपको समझ में आई, एस तरंग की बात करें तो एस तरंग का मतलब होता है, एस तरंग का मतलब होता है सेकेंडरी या द्वितीयक तरंग, द्वितीयक तरंग, द्वितीयक तरंग, द्वितीयक तरंग, क्लियर है? और द्वितीयक तरंग ये पी तरंग के बाद में प्रवाहित होने वाली तरंग है। पी तरंग के बाद में प्रवाहित होने वाली तरंग कौन सी है? द्वितीयक तरंग। और इस तरंग को सेकेंडरी तरंग भी कहा, कहा जा सकता है या कह सकते हैं आप। और इस तरंग का जो मुख्य गुण है वो यह है कि ये प्रकाश तरंगों की तरह, प्रकाश तरंगों की तरह प्रवाहित होती है, प्रकाश तरंगों की तरह प्रवाहित होती है। कौन सी तरंग? द्वितीयक तरंग। इसमें एक खास बात होती है कि यह केवल ठोस माध्यम से होकर ही गुजर सकती है। ये केवल ये केवल ठोस माध्यम से होकर ही गुजर सकती है। कौन सी तरंग, कौन सी तरंग याद रखिएगा, कौन सी तरंग? द्वितीयक तरंग ठोस माध्यम से होकर गुजर सकती है। प्रकाश तरंगों के समान ये तरंगें प्रवाहित होती है, अनुप्रस्थ तरंगें होती हैं। कैसे होती है? अनुप्रस्थ तरंगे होती, अनुदैर्ध्य तरंग होती है बेटा। ये कैसी होती है? अनुदैर्ध्य तरंग होती है। और इनमें से लौ जो तरंग है या लव तरंग है वो होती है अनुप्रस्थ तरंग। हाँ जी, और सबसे खतरनाक ये जो एस तरंग है, ये पी तरंग के बाद, पी तरंग के बाद, पी तरंग के बाद, बाद प्रवाहित होती है, बाद प्रवाहित होती है, बाद प्रवाहित होती है। और इसकी स्पीड, इसकी तीव्रता, इसकी तीव्रता, इसकी तीव्रता भी, इसकी तीव्रता भी पी तरंग की अपेक्षा, पी तरंग की अपेक्षा, पी तरंग की अपेक्षा, अपेक्षा मतलब इसकी तुलना में कम होती है, <clears throat> कम होती है। किसकी स्पीड? एस तरंग की स्पीड पी तरंग की अपेक्षा कम होती है। और जब ये तरंग प्रवाहित होती है तो पी तरंग की अपेक्षा थोड़ा अधिक नुकसान और हानि होती है। लेकिन याद रहे, जब एल तरंग, <clears throat> L तरंग बहुत ही शांत तरंग है, सरल स्वभाव की तरंग है। जब ये एल तरंग प्रवाहित होती है या ये धरातल तक जब पहुंचती है, कौन सी तरंग? एल तरंग जब धरातल तक पहुंचती है तो धरती पर, पृथ्वी पर सबसे ज्यादा नुकसान होता है। एल तरंग धरातल तक पहुंच गई, इसका मतलब भूकंप की जो तीव्रता है वो रिएक्टर स्केल पर सात, छह पॉइंट पांच से अधिक दर्ज किया जाएगा। रिएक्टर स्केल क्या मापने के काम आता है? भूकंप की तीव्रता मापने के काम आता है। मैंने आपको कहा कि भूकंप की तीव्रता रिएक्टर स्केल से मापी जाती है और 6.5 रिएक्टर तक का भूकंप विनाशकारी नहीं होता है। क्लियर है इस बात, ये बात आपको समझ में आई? मैं कह रहा हूं कि एल तरंग जब प्रवाहित होती है और ये धरातल तक जब पहुंचती है तो इसका, इस धरातल तक पर पहुंचना विनाशकारी संकेत देता है कि बहुत ज्यादा विनाश होने वाला है। क्लियर है ये बात आपको समझ में आई? एल तरंग सबके अंत में प्रवाहित होती है। एल तरंग की बात कर रहे हैं, एल तरंग, एल तरंग का मतलब लव तरंग, लव वेव्स, लव तरंगे। और याद रहे कि ये जो लव तरंगे हैं ये भूकंपीय क्रिया में, भूकंपीय क्रिया में, भूकंपीय क्रिया में सबसे, सबसे अंत में, सबसे अंत में प्रवाहित होती है, प्रवाहित होती है, याद रखना।
सबसे अंत में प्रवाहित होती है, लेकिन इसकी, इसकी तीव्रता, तीव्रता सबसे कम होती है, इसकी तीव्रता सबसे कम होती है। और अगर मैं बात करूं कि ये तरंग, ये तरंग, ये तरंग जब धरातल तक, धरातल तक पहुंचती है, पहुंचती है, कौन सी तरंग पहुंचती है? एल तरंग जब धरातल तक पहुंचती है तो सर्वाधिक बड़ी बड़ी जान माल की हानि होती है, जान माल की हानि होती है। याद रखना, बहुत बड़ी मात्रा में जान माल की हानि होती है। और आपसे प्रश्न पूछा था मैंने जब क्लास का प्रारंभ हमने किया था कि जान माल की हानि का अनुमान हम कौन से स्केल से लगाते हैं, जान माल की हानि का अनुमान हम कौन से स्केल से लगाते हैं, जरा मुझे बताइएगा एक बार कि जान माल की हानि का अनुमान हम कौन से स्केल से लगाया करते हैं। हाँ, सरवण गुजर गुड, रतन, अच्छा बच्चे का सवाल है कि सर भूकंप की खोज किसने, बेटा भूकंप कोई वस्तु थोड़ी है कि खोजा जाएगा, भूकंप की खोज की बात ही नहीं कर सकते हम, भूकंप की खोज नहीं बेटा, हम ये कह सकते हैं कि भूकंपीय क्रिया का अंदाजा सबसे पहले किसने लगाया था, तो रिएक्टर महोदय हैं, उन्होंने सबसे पहले बताया कि इस प्रकार से ये जो कंपन होता है इसमें ये तरंगे जो तीव्रता है वो इस प्रकार की तीव्रता होती है, तो रिएक्टर कहते हैं ये बात। इसका उत्तर आपने रतन को दे, रत, इसका उत्तर आपको रतन ने दिया है। रणवीर जाजरिया, राम राम, नमस्कार रणवीर जी। सर थोड़ा और ऑफलाइन अंदाज में आओ, अंदाज वही होगा मेरे दोस्त, अंदाज वही होगा, बस आपका साथ चाहिए मुझे, अंदाज वही होगा। हाँ जी, चलिए अब इसका जवाब दे मुझे, मैं आपको पूछ रहा हूं, मेरा सवाल है आपसे, सवाल यह है कि बताओ, सवाल यह है कि जान माल की हानि का अंदाजा, जान माल की हानि का अंदाजा कौन से स्केल पर लगाया जाता है और उसमें जो अंक होते हैं वो कहां से कहां तक होते हैं। दोनों बातों का जवाब दो मुझे फटाफट से, फटाफट से दोनों चीजों का जवाब दे दो। मैं आपके कमेंट्स है वो देख पा रहा हूं, यहां पर देख रहा हूं मैं आपको, फटाफट से जवाब दो कि भूकंपीय क्रिया के बाद में जो जान माल की हानि होती है उसका अंदाजा हम कौन से स्केल पर लगाते हैं, जल्दी से जवाब देकर के बताएं।
एक बच्चे का जवाब आया अभी तक। क्या कर रहे हो यार, एक बच्चे का जवाब आया अभी तक। हाँ सर आपकी, हाँ सर आपकी क्लास का टाइम छह बजे है और छह बजे तो उसका फोन आने का समय हो जाता है। ये कौन कह रहा है रे बदमाश? आ? ये कौन कह रहा है बदमाश? चलो ठीक है भाई, बेटा फोन ही कर लिया करो, ये जरूरी नहीं, <laughs> ये जरूरी नहीं है क्लास लो आप। चलो खैर ठीक है, बताओ फटाफट से। एक से बारह तक मर्केल स्केल, राजेश सेवदा कह रहे हैं एक से बारह तक मर्केल स्केल, चरण जानी कह रहे हैं। जानी बड़े दिनों बाद दिखे हो आप, जानी ऑनलाइन नहीं आते हो बेटा आजकल। एक से बारह तक रतन रेड, ओके चलो बेटा बताओ फटाफट बताओ, इस बात का जवाब दो फिर आगे बढ़ते हैं। इस बात का जवाब दो फिर आगे हम बातचीत करते हैं। लव तरंग आपको समझ में आई? अब देखना भूकंप के आने में क्या मनुष्य का कोई हाथ होता है? <clears throat> भूकंप के आने में क्या मनुष्य कोई मदद करता है भूकंप को लाने में? मदद की तो क्या बात करेंगे, लेकिन क्या मनुष्य के द्वारा भी भूकंप का जन्म हो सकता है, या मानव ने भी क्या भूकंप की क्रियाओं के लिए मानव भी जिम्मेदार है भूकंप लाने के लिए? तो बिल्कुल मैं ठीक कह रहा हूं आपको कि हम भी जिम्मेदार हैं, भूकंप क्यों आता है इसके लिए हम भी जिम्मेदार हैं। हमारा कर्तव्य है कि हम, हम भी जिम्मेदार हैं। मानव किस प्रकार से जिम्मेदार है जरा ध्यान से सुनना। हम जैसे ही बात करते हैं तो मानव द्वारा निर्मित स्थितियां भूकंप की कब कब होती है। एक तो जब हम परमाणु परीक्षण करते हैं, क्या करते हैं? परमाणु परीक्षण करते हैं, तो परमाणु परीक्षण के कारण भी भूकंप आता है। परमाणु परीक्षण के कारण भी भूकंप आता है, एक कारण। दूसरा कारण, जब हम बड़ी-बड़ी और गहरी खदानों में ब्लास्ट करते हैं तो उससे भी भूकंप आया करता है। गहरी खानों की छतें गिर जाया करती हैं। जब हम जमीन के अंदर प्रकृति से खिलवाड़ करते हुए ख-, जो खनिज हैं उनको निकालते रहते हैं, निकालते रहते हैं, जमीन को खोखला कर देते हैं और वो छतें नीचे गिरती हैं, तो भी भूकंप की स्थिति बनती है। किसकी स्थिति बनती है प्यारे दोस्त? भूकंप की स्थिति बनती है। क्लियर है? तो याद रखिएगा, जल भराव की स्थिति भी हम यदि कहीं करते हैं तो भी भूकंप की स्थिति बनती है। तो भी किसकी स्थिति बनती है? भूकंप की स्थिति बनती है। अत्यधिक रासायनों, रासायनिकों का प्रयोग करने से भी भूकंप आते हैं। बहुत ज्यादा रसायनों का प्रयोग करेंगे हम तो भी भूकंप बनता है या भूकंप की स्थिति बनती है। याद रखना, जब भूकंप समुद्र में आए, जब भूकंप सागर में आए, अर्थात भूकंप का जो फोकस है वो सागर में हो, भूकंप का अधिकेंद्र सागर में हो, तो किसका जन्म होता है? तो ज्वाला, तो सुनामी का जन्म होता है। किसका जन्म होता है? सुनामी। सुनामी किसके कारण आती है? चार ऑप्शन आपके सामने है, चार ऑप्शन। क्वेश्चन ये है कि सुनामी, सुनामी किसके कारण आती है? सुनामी किसके कारण आती है? कारण आती है, बताओ सर। फोन करने के कारण आती है? नहीं, फोन करने के कारण नहीं, सुनामी की बात कर रहा हूं मैं। यहां पर किसकी बात कर रहा हूं प्यारे दोस्त? सुनामी की बात कर रहा हूं। सुनामी किसके कारण? ऑप्शन नंबर ए। और ऑप्शन ए कहता है कि क्या सुनामी ज्वालामुखी के कारण आती है? ज्वालामुखी के कारण आती है। ऑप्शन नंबर बी, पहला ऑप्शन ज्वालामुखी, ऑप्शन नंबर बी भूकंप के कारण आती है, सुनामी भूकंप के कारण आती है। Option number C, option number C चंद्र ग्रहण के कारण, चंद्र ग्रहण के कारण। और option number D, option number D इनमें से कोई नहीं, इनमें से कोई नहीं। बताना, इसका सही जवाब देना, फटाफट से इसका सही जवाब देना। चार ऑप्शन आपके सामने रखे हैं, चार ऑप्शन रखे हैं आपके सामने। कृष्णा जी, कृष्ण जिराना गुड सर जी, संदीप सैनी एक से बारह तक बहुत बढ़िया जवाब था आपका संदीप। चलिए, चरण जानी का उत्तर है बी। हाँ, जब प्रश्न और उत्तर की बात होती है तो सारे बच्चे छुप जाते हैं, पता नहीं क्यों, पता नहीं कौन सा नशा करके छुप जाते हैं। राजेश सेवदा दो, ऑप्शन दो। और बताओ, Krishna Jirana option number B के साथ। स्वागत है, स्वागत है आप सभी का। फटाफट से जवाब दे। रतन रेड भूकंप, सचिन चंदेल बी, सचिन चंदेल कह रहे हैं बी उत्तर होगा। सचिन चंदेल बी, बी के साथ जा रहे हैं। राजेश सेवदा, चलिए रतन रेड कह रहे हैं सोना बाबू के कारण आती है हमारे यहां तो। बेटा सुनामी सोना बाबू के कारण ही जिंदगी तबाह होती है, सोना बाबू के कारण और कुछ नहीं। तो जरा सा ध्यान दे, जरा सा ध्यान दे। रतन बहुत अच्छा स्टूडेंट है रे, तू क्या कर रहा है रे? हाँ ठीक है। मुहाल जी, प्रमोद मुहाल कह रहे हैं डी ऑप्शन होगा। प्रमोद मुहाल डी ऑप्शन।
बेटा डी ऑप्शन नहीं होगा। प्रमोद मुहाल, कल्याण सिंह भूकंप, कल्याण सिंह कह रहे हैं भूकंप। ये बच्चा बहुत सीरियस है, पढ़ने के लिहाज से बहुत अच्छा बच्चा है। संदीप सैनी बी, बी मतलब भूकंप। रतन रेड, ओके। राजेश सेवदा। चलिए आप सभी के उत्तरों का स्वागत है और आप सबने लगभग सही उत्तर दिया है। मैं आपको जो आगे की हमारी क्लासें हैं, प्रमोद मुहाल डी नहीं होगा बेटा, बी होगा। राइट आंसर बी है, बी है राइट आंसर। जो सुनामी आती है वो सुनामी, सुनामी किसको कहा जाता है? समुद्रों में ऊंची ऊंची लहरों को ही तो सुनामी कहा जाता है। समुद्री क्षेत्र में जो ऊंची ऊंची लहरें और जो तटीय क्षेत्रों तक पानी घुस जाता है, तटीय क्षेत्रों तक पानी आ जाता है, उसे ही क्या कहा जाता है? सुनामी कहा जाता है। याद रखिएगा, जो भूकंप के कारण, भूकंप के कारण जैसे ही समुद्र में हलचल होती है, जैसे ही हलचल होती है तो समुद्र में लहरों का उठना स्टार्ट होता है और लहरें उठ करके ये लहरें बड़ा आकार ले लेती हैं। बड़ा आकार लेने के बाद में ये तटीय इलाकों में घुस जाती हैं जल को लेकर के, और इसी से, इसी से क्या होता है, इसी से सुनामी आती है, इसी को सुनामी कहा जाता है। और ये सबसे ज्यादा आप जानते ही होंगे कि कहां पर आती है। सबसे ज्यादा सुनामी जापान में आती है। कहां पर आती है? जापान में आती है। बहुत बड़ा प्रश्न है जापान से संबंधित। चलिए, क्या ये तक ये क्लास आपको समझ में आई है आज की क्लास? कुछ और नई जानकारी के साथ हम अगली क्लास में फिर हाजिर होंगे। आज की क्लास आपको कैसी लगी है ये आप जरूर मुझे बताएं। आप सभी के कमेंट्स में यहां पर देख रहा हूं कि आज की क्लास आपको कैसी लगी है। आज की क्लास से आपको क्या सीखने को मिला? क्या भूकंप से संबंधित बहुत सारी चीजें आपको सीखने को मिली हैं? क्या आज की क्लास से आप संतुष्ट हैं? तो यस लिख करके मुझे एक बार बता दें। अगली क्लास में और रोचक तथ्यों के साथ में हम फिर पेश होंगे आपके लिए, और तब तक बने रहिए श्री संकल्प क्लासेज के साथ। प्यारे दोस्तों, आपको फिर से मैं कहता हूं कि आज जो दिन है बड़ा ही खास दिन है। वैसे तो हिंदुस्तान में हर दिन खास होता है, हर दिन कोई ना कोई त्योहार होता है, लेकिन जब शहीदों की और फौजियों की बात आती है तो हमारा सीना गर्व से अपने आप चौड़ा हो जाता है, हमारा सीना बहुत गर्व से फूल जाता है। हमें पता है कि हमारे देश के सैनिक हमारे देश की सरहदों पर रह करके हमें चैन से जीने की आजादी देते हैं। और भगत सिंह और सुखदेव राजगुरु जैसे सैनिक तो ऐसे थे जिन्होंने हिंदुस्तान को आज हम आजाद देश में सांस ले रहे हैं उनकी बदौलती ले रहे हैं। तो उन सब शहीदों को मेरा एक बार फिर से सैल्यूट। जय हिंद, जय भारत। मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार।